वो कहते हैं ना समर्थ को नहीं दोस गोसाई वही हाल हो गया है पाकिस्तान के परधान मंत्री इमरान खान ने एक आदेश दिया और ये कहा कि पाकिस्तान में अब हर न्यू चैनल अपनी न्यू शुरू करने से पहले दिखलाएगा पाकिस्तान का राजनितिक मैप यानी नया नकसा यहां पाकिस्तान सिर्फ नकसा ही दिखाता रह गया और भारत ने वो खेल कर दिया जिसका अंदाजा नहीं था हमने आपको अपनी पिछली खबर में बताया था पीयो के में चीनी सेना घुसी थी और यही सबसे बड़ी समस्या बन गई अब पाकिस्तान के लिए अब भारत ने अपने ब्रहमास्त्र की तैनाती की है और ऐसी तैनाती कि अब पाकिस्तानी वायू सेना बेबस हो गई है लाचार हो गई है जिसके बाद पाकिस्तानी वायू सेना दोड़ी चीन के पास बहुत धमाल मचा हुआ है कि आप पीयो के पर एक्षन सुरू होगा ज में रूस ने कौन सा अहम किरदार निभा दिया है आये जानते हैं इन खबरों को विस्तार से पाकिस्तान ने इस बार ऐसा किया है कि चलो कागजी कबजा करते हैं जमीन पर तो कबजा कर नहीं सके ऐसा करते हैं कागज पर ही कबजा कर लेते हैं भारत का पाकिस्तान भारत की ज नक्सा दिखाने का आदेश दिया है मतलब मतलब की नया नक्सा जिसके मुताबि गुजरात का जुनागर्ड जमू कस्मीर और लद्दा पाकिस्तान का हिस्सा बताया गया है और ये पाकिस्तान की जो इलक्रोनिक मीडिया रेगुलर्टी ऑथरिटी है उसने आदेश जारी किया है कि कम से कम दो सेकेंड के लिए नया नक्सा दिखाना जरूरी होगा ये आदेश सरकारी और प्राइवेट दोनों चैनलों पर लागू होगा दोनों को ही दिखाना होगा ये आप देख सकते हैं जो पाकिस्तान की मीडिया रेगुलेटरी ऑथरिटी ने जारी किया है पत्र को इसके अनुसार ये सारा कुछ करना होगा और जिसने नहीं किया उसके खिलाप कठोर कारवाई की जाएगी परदानमंतरी इमरान खान ने पिछले साल अगस्त में कैविनेट की मीटिंग की थी और पहली बार जम्मू कस्मीर छेत्र को भी अपना बता कर एक नया राजनीतिक नकसा बना लिया इम्रान खान ने कहा था कि नए नक्से को सभी राजनीतिक दलों और पाकिस्तान के लोगों का समर्थन है अब ये भी पाकिस्तान कर रहा है कि नए नकसे में दावा किये गए भारत के जमू और कस्मीर और गुजरात के जुनागर को पूरा इलाका पाकिस्तान का बताया है अब ये पढ़ाया भी जाने लगा है उल्टा पाकिस्तान ने ये दिखानी की कोशिस की कि भारत ने कबजे में रख लिया है अब इसका इस्तेमाल देश के स्कूली पाठ करम में किया जाएगा कि भारत ने कबजे में रख लिया है जैसे कि उल्टा चोर को तवाल को डाटे पर ये सारा कुछ कागजी ही रह भारत ने इसका भी इंतिजाम कर दिया है वो भी तगड़े वाला और इसमें रूश ने बहुत बड़ी भूमी का निभादी है आपको याद होगा हाली में प्योके का एरिया बड़ा चर्चा में आया था और यह चर्चा में इसलिए आया था क्योंकि यहां चीनी सैनिक लेही भारत ने इसका बड़ा वाला इलाज करना सुरू कर दिया है वो इलाज जिसके बल पर पाकिस्तान की वायू सेना बिल्कुल पंगू हो गई है पाकिस्तानी वायू सेना कुछ भी नहीं कर पा रही है और न जंग के हालात में कर पाएगी पाकिस्तान चीन का पिछलग बंद कर दो फ्रंट की लड़ाई में लड़ने के लिए आ गया रहा था लेकिन अब इस्तिती यह हो जाएगी कि पाकिस्तान वाला फ्रंट पूरी तरीके से बंद हो जाएगा और पाकिस्तान चाहकर भी नहीं लड़ पाएगा भारत से फिर बचेगा चीन जो एक तरफ की पाकिस्तान पहले से दुखी है कि रूस इतनी जल्दबाजी क्यों दिखा रहा है लेकिन उससे भी बड़ी बात यह हो गई है कि भारत इसकी तैनाती कर रहा है पाकिस्तान बॉर्डर पर ना कि चीन बॉर्डर पर दुनिया यह सोच रही थी कि भारत को जैसे ही S-400 मिलेगा भारत इसे चीन के बॉर्डर पर लगाएगा लेकिन अभी तो मिलना सुरू हुआ है धिरे धिरे इसकी यूनिट्स आएंगी पर पहली तैनाती जो हो रही है वो हो रही है पाकिस्तान सीमा पर अब पाकिस्तान सीमा पर क्यों हो रही है तो आपको बता दें भारत की रननीती बहुत पक्की वाली है और इस रन्निती के तहत भारत ये चाह रहा है कि पाकिस्तानी वायुसेना को यहां पर पंगु बनाया जाए अब S-400 सिस्टम होने की वज़े से पाकिस्तानी वायुसेना बिल्कुल भी कोशिस नहीं करेगी कि भारती वायुसेना में घुसे और S-400 और राफिल का कॉम्बिनेशन एक ऐसा कॉम्बिनेशन मन गया है जिसके बल पर पाकिस्तान को तबाह करना बेहदासान हो जाएगा तो एक तरफ पाकिस्तान ठंडा पड़ जाएगा पाकिस्तान भारती इस पेस में घुसने की कोशिस तो बिल्कुल नहीं करेगा जैसे ही पाकिस्तान को ये चीज लगी कि भारत ऐसा कर रहा है भारत की सीमा पर अब हमारे फाइटर जेट नहीं गुस पाएंगे तो फिर ये रास्ता तो किलियर हो गया भारत के लिए पर हम कैसे बचेंगे भारत अपने राफिल को पाकिस्तान के अंदर भेज देगा और कुछ नहीं कर पाएगा यहां तबाई मचा कर राफिल चला जाएगा जिसके बाद पाकिस्तान दोड़ा अपने आका चीन के पास और चीन ने भी आओ देखा न ताओ और पाकिस्तान को थमा दिया एच क्यू नाइन अब ये एच क्यू नाइन की जो इतिहास है वो और वो भी ये कितना प्रभावसाली है ये कहना बहुत मुश्किल है सिंगल सौट में ये मार भी पाएगा या नहीं इसकी कोई गारेंटी नहीं है इसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि भारतिय सीमा पर चीन ने एस फोर हंड़ेड लगाए है ना कि अपने एच क्यू नाइ वह है जो चीन का कबाड भी ठीक ठाक दामों पे खरीद लेता है यहीं वज़य है कि जब पाकिस्तान पहुंचा दोड़े हुए चीन के पास तो चीन ने उसे थमा दिया एच क्यू नाइन पी इसे थमा दिया अब इस से खुस हो रहा है पाकिस्तान कि हमने इसे अपनी सीमा पर लगा दिया है अब यहां पर अगर हमारे विमान नहीं जा पाएंगे भारत के अंदर तो भारत के विमान भी नहीं आ पाएंगे हमारे अंदर लेकिन इस्तितियां इससे बिल्कुल बिपरीथ है क्योंकि भारत के पास अब ऐसा मौका आ गया है कि भारत पाकिस्तान की तु पियोके पर कबजे के लिए भारत अपनी रन्नीती को बना भी रहा है एस फोरंडेट की पाकिस्तान की तरफ तैनाती एक तीर से दो निसाना है एक तरफ जहां दूसरे फ्रंट को पूरी तरीके से ब्लॉक कर रहा है भारत तो वहीं दूसरी तरफ अब अगर भारत पियोके के लिए सीधे सीधे हमला कर देता है तो न पाकिस्तानी वायू सेना के पास उतना दम है कि भारत को रोक सके और ना ही पाकिस्तानी डिफेंस सिस्टम के पास उतनी ताकत है और सबसे बड़ी बात ये है कि अगर चीन के साथ लड़ाई से पहले भारत ऐसा करता है तो चीन भी इस मामले में सामने नहीं आएगा क्योंकि चीन अपने प्रोजेट्स वहाँ से पहले ही समेट रहा है और दूसरी बड़ी बात ये है कि चीन इस वक्त टाइवान से भी का हुआ है वैसे आपको क्या लगता है क्या प्योंके पर भारत के एक्शन पर चीन आ सकता है कमेंट कर अपनी राय जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़बर के साथ